सिल्मान खान को जेल में देखकर इस एक ट्रेस ने जताई खुशी कहा मिली है करमों की सजा काला हिरन शिकार मामले में सल्मान खान को पांच साल की सजा सुनाई है सल्मान को मिली सजा मिलने से उनके फैंस और फिल्म इंडिस्ट्री से जुड़े उनके दोस्त मायूस और सदमे में है वहीं एक एक प्रेस ऐसी भी है जो सल्मान की सजा से काफी खुश है बॉलिवुड और एक बिग बॉस कंटे स्टेन सोफिय है अपने सलमान खान को पांच साल की सजा मिलने पर खुशी जताई है सोफिया ने अपने इंस्टाग्राम पर एक्टर की एक तस्वीर शेयर की है जिसमें लिखा है आखिर में आपको कर्मो का फल मिलता है बहुत से लोग सलमान के खिलाफ बोलने से डरते हैं क्यूंकि उन्हें लगता है सलमान बॉलिवुड को कंट्रोल करते हैं लेकिन मैं किसी से नहीं डरती मुझे खुशी है कि जो सलमान ने किया उसके लिए उन्हें जील जाना पड़ा सोफिया लिखती है इस धर्ती के लिए जानवरों का होना बहुत जरूरी है सलमान ने ये सब करने से पहले जरा भी नहीं सोचा बहुत सारे बच्चे सलमान को पॉलो करते हैं और युवा लोगों के प्रति उनकी जिम्मेदारी बनती है वे हैसे काम करके दुनिया को क्या दिखाना चाहते है युवाओं को क्या शिक्षाद दे रहे हैं कि कानून तो ड्ना और जानवरों को मारना फिर खुद को बचाना सही है सिर्फ इसलिए क्यूंकि वे एक सेलेबरीटी है सोफिया आगे लिखती है कि आज भारत ने बता दिया कि आप चाहे जो भी हो कानून से बड़ा कोई नहीं है सोफिया ने कहती है कि आज गरीब लोगों को यह उम्मी जागी है कि वे हूँन लोगों के खिलाफ नयाई के लिए लड़ सकते हैं जो कानून का मजाक उनाते हैं आज मैं कह सकती हूँ हिंदुस्तान जिन्दाबाद गौर तलब है कि भारतीय मूल की ये ब्रिटिश मॉडल और एक ट्रेस सुफ्या हर्याद 2013 में बिग बॉस साथ का हिस्सा रह चुकी है शो में उनकी सल्मान खान से कई बार बहस भी हुई थी आप हमें नीचे कमेंट करके बताएं कि क्या आप सुफ्या की बातों से सहमत हैं या नहीं फिलाल आज के लिए बस इतना ही अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो इस पर लाइक का बटन जरूर दबाएं और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और इस चानल को सब्सक्राइब करना ना भूले शुक्रिया